पंडित जी आपने पिछली बार एक बहुती अच्छी प्रडिक्शन करी थी 90 आपने गुन दिये थे 100 में से और आपने जिस प्रकार से बताया था बजट कैसा होने वाला है बिल्कुल वैसा ही हमें होते हुए दिखाई दिया है तो इससे पहले कि मैं आपको सवाल पूछू मैं हमारे दर्शकों को पिछले हफ़ते की एक छोटी से क्लिप दिखाना चाहूंगी कि मैं इस बजट को 100 में से 90 नंबर देता हूँ और ये बजट आम आदमी के लिए एक नई खबर लेकर आएगा आम आदमी के लिए औरतों के लिए घरीबों के लिए किसानों के लिए मजदूरों के लिए इस बजट में एक स्पेशल प्राभधान आपको मिलेगा हो सकता है आप ये कहें कि अगले पिछले 15 साल में ऐसा बजट नहीं आया बहुत बहुत अभिनंदन पंडिज आपका आपने जिस तरह से हमें बताया बिल्कुल वैसा ही बजट हमें दिखाई दिया है और सवाल भी आपसे कुछ इसे प्रकार होने वाला है कि अभी जो ये बजट हुआ है 2021 का तो हमारे भारत के अर्थ विवस्था पे और हमारे शेर मार्केट और कमोडिटी मार्केट पे इसका हमें कैसे असर होता हुआ दिखाई देने वाला है आने वाले कलमें लेकिए दो बातें यहाँ पर समझ के लेनी बहुत जरूरी है कि 2021 जो गया वहाँ पर जैसे ही मकराशी में सूर्य ने प्रवेश किया और शनी ने प्रवेश किया तो पूरा साल जो था इतना भेहंकर गुजरा कि ऐसे लग रहा था कि हमारी अर्थवेवस्ता और हमारा शेर मार्किट जो है पताल की तरफ जाते जा रहा है हमारे देश में घरीबी जो है वो बहुत ज्यादा फैल जाएगी महंगाई बहुत फैल जाएगी मगर इस बात का मैं नरेंदर मोदी साहब को और निर्मला सीता रमन को बढ़ाई देता हूँ कि जिस तरह से जीडीपी का आंकड़ा आ रहा था पिछले छे महीनों में बजट आने के बाद ये लग रहा है कि करोना काल की महामारी का असर आज के दिन और अगले छे महीनों और एक साल के अंदर अंदर ये खत्म हो जाएगा बजट में हमने 100 में से 90 नंबर दिये थे जो कि बहुत बड़ा आंकड़ा है यनि मेरिट का बजट है इस बजट को लोगों ने इस बजट को financial analyst ने इस बजट को market ने इस बजट को industry ने इस बजट को employments ने इतनी सरलता से इतने प्यार से आलिंगन किया है कि आपने देखा कि बाजार जो 47, 48,000 में था वो 52,000 की तरफ भाग रहा है Bombay Stock Exchange का आंकड़ा जो है बजट के बाद इस तरह जंप मारा यानि 47,000 मार्किट नीचे की तरफ जा रही थी मगर बजट की positivity बजट जिस तरह से इन्होंने बनाया उस बजट की positivity देखें तो definitely जिस तरह का प्रावधान जिस तरह से गरीब और किसान को उन्होंने इस बजट में प्रावधान दिये हैं जिस तरह से सपोर्ट की है बजट का इस तरह का आना पिछले 15 साल मैंने बोला मैं तो बोलता हूँ पिछले कई सालों में इतना सुन्दर बजट नहीं आया लोग बोलेंगे कि इंडिया में अर्थ वैवस्था जो है उसके उपर करोना महामारी का कोई असर नहीं हुआ इस तरह का बजट जो है निर्मला सीतारमन और हमारे जितने भी एनलिस्ट हैं वो बधाई के पात रहें इवन ऑपोजिशन में विरोधी पक्ष लोगों ने भी बजट की सराहना की है बस यहां पर एक ही निवेदन है कि किसानों की समस्याओं का हल हो जाए तांकि किसान प्रसन हो क्योंकि किसान जो है वो अन्न दाता है बजट की बात करें तो आगे आने वाले दिनों में इंडस्टियालेजेशन बढ़ेगा